दोस्तों, मैं आपका दोस्त sumeet kharb. दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत गजब की चीज़ लेके आया हूँ। वीडियो को पूरा देखोगे तो ये चीज़ें समझ में आएंगी, अगर शॉर्ट टर्म में चीज़ें समझने की कोशिश करोगे तो नहीं समझ में आएगी। दोस्तों मैं एक प्रॉपर्टी लेके आया हूँ आप लोगों के लिए गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड पे, जहाँ पे हर कोई ये चाहता है कि कोई अच्छी टाउनशिप उनको मिल जाए। चीज़ ऐसी है, लो राइज के Builder floors हैं और गेटेड टाउनशिप के अंदर आते हैं, सारी अल्ट्रा लग्जरी एमिनिटीज इसके अंदर आती हैं। और अगर मैं लोकेशन की बात करूं तो आपका हार्डली की कनेक्टिविटी की बात करूं तो दो से ढाई किलोमीटर का डिस्टेंस पड़ता है। लोकेशन बहुत प्रीमियम है, अभी नहीं समझ में आएगी, मैं आपको मास्टर प्लान पे समझाऊंगा, फिर इंटरनल डेवलपमेंट के थ्रू भी आपके उसकी कनेक्टिविटी मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। पेमेंट प्लान इसका बहुत अच्छा है, वो हम आगे समझेंगे, स्टेप बाय स्टेप इस प्रोजेक्ट को समझने की कोशिश करते हैं। लोकेशन बहुत प्रीमियम है, कनेक्टिविटी बहुत प्रीमियम है और जो ये कंसेप्ट लेके आ रहे हैं ये कंसेप्ट बहुत अच्छा है, मुझे कंसेप्ट बहुत ही अच्छा लगा इनका। और इसके अंदर जो एमिनिटीज़ हैं, अभी तक आपने जितने भी Builder floors देखे होंगे ना, उसमें और इनमें बहुत डिफरेंट है। वो क्यों है, आइए समझते हैं आज की इस वीडियो में।
तो दोस्तों ये है गुड़गांव मास्टर प्लान। सबसे पहले हम लोकेशन को समझने की कोशिश करते हैं। ये जो रोड है ये है गोल्फ कोर्स एक्सटेंस गोल्फ कोर्स रोड, जो कि हिट होता है इस टी पॉइंट पे एक्सटेंशन रोड के साथ। अगर आप रैपिड मेट्रो स्टेशन देखना चाहते हैं तो वो यहाँ पे है पचपन छप्पन का। और जैसे ही हम इस लोकेशन पे अगर हम जाते हैं तो हम आगे जाके तो लेफ्ट साइड में लेंगे, जो पहली रेड लाइट आती है यहाँ पे टी पॉइंट पे, यहाँ पे आईरियो का ग्रैंड हयात है। तो आगे जैसे ही जाते हैं तो यहाँ पे ये फ्लोर पड़ते हैं यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे ये अनंतराज की ये है, वैसे अनंतराज का पूरा सेक्टर ही अनंतराज का है, तो यहाँ पे ये टाउनशिप पड़ती है। तो इस प्रोजेक्ट की जो कनेक्टिविटी होगी, ये जो नब्बे मीटर रोड है इससे और यहाँ से चौबीस मीटर रोड है इससे, तो यहाँ पे ये टू साइड ओपन ये टाउनशिप पड़ती है, ठीक है। तो मैं आगे इंटरनल डेवलपमेंट के अंदर बताऊंगा, मेजर मेजर कनेक्टिविटी बता देता हूँ। ये आपका पूरा एक्सटेंशन रोड आता है, ये वाला जो कि रिवैम्प होना है, फ्लाईओवर वगैरह है, यहाँ पे फ्लाईओवर बनेंगे ऐसे, ठीक है। वाटिका चौक पे ऑलरेडी अंडरपास का काम चल रहा है। उसके बाद एक जो मेजर जो कनेक्टिविटी आनी है वो ये आनी है इस रोड से, जो कि नब्बे मीटर रोड से है कनेक्टिविटी। सोना रोड के साथ कनेक्ट हो जाओगे और सीधे आप चले जाओगे I am T Manesar की तरफ। इस सेक्टर का एक यू एस पी और है, अगर हम यहाँ से जाते हैं तो हम सोना जाना चाहते हैं तो हम इस रोड से भी सोना जा सकते हैं, तो यहाँ से भी एक कनेक्टिविटी डायरेक्ट सोना के लिए होगी। तीसरी चीज़ ये कि जो ये सेक्टर चौंसठ है, ये पूरा का पूरा आपका पब्लिक सेक्टर है, यानी इस आधे सेक्टर के अंदर यहाँ पे है सारा एजुकेशन हब और इस आधे के अंदर आपकी स्टेडियम वगैरह है। मैं आगे आपको ये चीज़ें दिखाऊंगा अभी।
इसके साथ अगर हम देखना चाहें तो कमर्शियल बेल्ट भी आपके साथ दो सौ मीटर की आती है, तो आप कमर्शियल बेल्ट भी आप ले लो, ठीक है। तो कमर्शियल बेल्ट भी आपके साथ होगी, कनेक्टिविटी आपके साथ होगी, ठीक है, फ्यूचर डेवलपमेंट भी आपके साथ अच्छी है। ऊपर से ये जितने भी ये खाली एरिया देख रहा है, ये पूरा का पूरा पहाड़ी इलाका है, ठीक है। आप यहाँ से डायरेक्ट पहाड़ी के साथ यानी व्यू देख सकते हैं अरावली की शाखाएं का। तो ये तो कनेक्टिविटी होगी, I think आप समझ भी गए होंगे कि आप किस लोकेशन में जा रहे हैं। उसके बाद हम बात करते हैं इंटरनल डेवलपमेंट की। दोस्तों अब हम आ गए हैं इंटरनल डेवलपमेंट के अंदर। अभी तो हमने सेक्टर की डेवलपमेंट देखी, भाई कहाँ से क्या सेक्टर है वो आपका प्रपोज्ड होता है। यहाँ पे जो कनेक्टिविटी होती है ये वाली, ये है गोल्फ कोर्स रोड, यहाँ पे हिट होता है इस टी पॉइंट पे, ठीक है। आप चलेंगे तो लेफ्ट साइड में रेड लाइट से आपने लेफ्ट लेना है, ये वो सिक्सटी मीटर रोड है जिसके ऊपर ये टाउनशिप आ रही है, ठीक है, ये सिक्सटी मीटर रोड है। उसके बाद आप यहाँ देखोगे ना, ये मैंने जो अभी बताया था कि ये जो रोड है ये रोड निकलना है और जो कि कनेक्ट होगा I am T Manesar के साथ। इसके अंदर अब देखना ये जो टाउनशिप है, अभी आप देखने जाओगे ना, इस चौबीस मीटर रोड के ऊपर अनंत राज ने यहाँ पे ना गेट लगाया हुआ है अनंत राज स्टेट का, ठीक है। उसके बाद यहाँ से तो एंट्री है इस प्रोजेक्ट की, ये प्रोजेक्ट डायरेक्ट कनेक्टिविटी आती है आपकी इस रोड से, ये नब्बे मीटर रोड है, इससे भी यहाँ कनेक्टिविटी, तो टू साइड ओपन इन्वेंट आपकी जो कनेक्टिविटी है वो टू साइड ओपन होती है। तो लोकेशन अच्छी है, आप साठ मीटर वाइड रोड से भी हैं और चौबीस मीटर रोड से भी हैं। दूसरा है कि आपको अगर डायरेक्ट सोना जाना है, आप ये वाला जो रोड है ये ऐसे भी प्रपोज्ड है यहाँ पे। दूसरा आप ऑलरेडी एलिवेटेड कॉरिडोर के साथ भी है, वो कनेक्टेड हो जाएंगे यहाँ पे, यहाँ पे फ्लाईओवर या अंडरपास जो है वो भी बन सकता है। उसके बाद मैं आपको सेक्टर सिक्सटी फोर के एक बारे में बता देता हूँ। ये सिक्सटी फोर सेक्टर है, ठीक है जी। इसको मैं थोड़ा अगर जूम आउट करूँगा, इसमें देखो इंजीनियरिंग कॉलेज है वो आना है, पॉलिटेक्निकल कॉलेज है वो आना है, आर्किटेक्चर कॉलेज है, मेडिकल कॉलेज विद हॉस्पिटल, उसके बाद मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट इसमें आना है। उसके बाद ये पूरी लैंड है, ये सारी स्टेडियम की लैंड है, यहाँ स्टेडियम है। उसके बाद यहाँ फिर कॉलेज की लैंड है, ये है, ठीक है। ये सारा का सारा ओपन स्पेस है, तो आप ओपन एरिया के अंदर हैं। उसके बाद यहाँ पे साथ साथ आप जो देखोगे इंस्टीट्यूशनल पॉकेट है, ये इंस्टीट्यूशनल, यहाँ पे ये ये इंस्टीट्यूशनल बेल्ट, तो ये जो एरिया उभर के आएगा ना, इतना ज़बरदस्त यहाँ पे एप्रिसिएशन मिलेगा और रहने के लिए बहुत गजब की जगह रहेगी, क्योंकि यहाँ से आप कोई ज़्यादा दूर नहीं हो रैपिड मेट्रो के। मान लीजिए कल को अभी अगर हुआ तो यहाँ पे स्टेशन बनेगा इसका, यहाँ से अप्रूव हुई। उसके बाद कमर्शियल बेल्ट आपकी आसानी से है, ये कमर्शियल बेल्ट पूरी है जो कि पूरा रिवैम्प के अंदर आएगा, ठीक है, आप इसके नज़दीक हो। दूसरी है कि यहाँ पे जेंट्री है, वो सारी की सारी जेंट्री आपकी लग्जरी जेंट्री है।
आप उसके हिसाब से भी यहाँ पे बच सकते हैं। तो यानी आ, मतलब कहने का मतलब ये है कि दोस्तों कि यहाँ पे एक परसेंट लॉस नहीं है आपकी प्रॉपर्टी, यानी चाहे आप एंड यूजर पे जा रहे हैं या आप इन्वेस्टमेंट के लिए जा रहे हो, क्योंकि ये जो एक्सटेंशन रोड की जो बेल्ट है ना, ये बहुत प्रीमियम बेल्ट होती जा रही है और इस बेल्ट के ऊपर आने वाले टाइम में रेट कम होने की बजाय रेट एप्रिसिएट ही करते जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे बहुत मेजर डेवलपमेंट आ रही है। सिक्सटी मीटर रोड है, twenty four metre internal road है। अब चलते हैं दोस्तों अपने प्रोजेक्ट के ऊपर कि ये प्रोजेक्ट है क्या। तो दोस्तों ये है प्रॉपर्टी का कुछ इस तरीके का आपको स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलेगा। इसमें नीचे आपका पार्किंग स्पेस है, first, second, third and fourth. Fourth का अभी कोई वो लेना देना नहीं है। अभी जो ये सेल कर रहे हैं ये कर रहे हैं तीन फ्लोर को, ठीक है। जैसे ही फोर्थ फ्लोर का कंस्ट्रक्शन जो भी अपडेट है वो आ जाएगा गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये फोर्थ फ्लोर बाद में लॉन्च करेंगे, ठीक है। नीचे स्टिल्ट पार्किंग है, इनका एलिवेशन बहुत ही गजब का है, आप ये ट्राई कर सकते हैं। ये कॉर्नर प्लॉट है, ये वाले कॉर्नर प्लॉट का कुछ व्यू है, कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये फिर कॉर्नर प्लॉट है, इसका कुछ इस तरीके का। तो यहाँ पे आ रहे हैं फ्लोर, इसमें बेसमेंट नहीं है नीचे, तो डिजाइन बहुत ही गजब का है। इसलिए मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाना बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत अच्छा डिजाइन है इसके अंदर। ये इसका फ्रंट का जो एलिवेशन है वो कुछ इस तरीके का रहेगा। यहाँ पे ये आपके फ्लोर्स हो गए, दो प्लॉट के ऊपर एक साथ ये चीज़ें बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे स्टेयर्स हैं वो आपकी कॉमन होगी। मैं आगे आपको लेआउट के अंदर समझाऊंगा। पार्किंग एरिया बिल्कुल नीचे रहेगा, फिर उसके बाद फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और थर्ड फ्लोर। ये क्या कर रहे हैं, फोर्थ और जैसे कि ये फोर्थ अगर बाद में आया और थर्ड और फोर्थ को हाफ हाफ करके आपको जो टेरेस है का जो एरिया है वो हाफ हाफ करके दे रहे हैं। बाई चांस अगर फोर्थ फ्लोर नहीं आया तो वो आधा जो एरिया है जो फोर्थ फ्लोर के पास जाना है वो किसी भी फ्लोर को बेच सकते हैं, वो फर्स्ट को भी बेच सकते हैं, वो सेकंड को भी बेच सकते हैं। जो लेगा उसके हिस्से में वो टेरेस का जो आधा पार्ट है वो चला जाएगा। तो सभी का जो टाउन जो लेआउट बनेगा कुछ इस तरीके का ये दिखेंगे सारे के सारे फ्लोर, ठीक है, क्योंकि उनसठ प्लॉट के ऊपर ये फ्लोर्स हैं। इसमें अभी एलिवेशन जो दिखाया गया है आपको वो चार फ्लोर का है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ फ्लोर का, ठीक है। इसमें वही सेम सारी चीज़ें कंसेप्ट होती हैं। पेमेंट प्लान अच्छा है, वो आगे हम डिस्कस करेंगे। ये अभी फोर्टी ये ट्वेंटी फोर मीटर रोड से इसकी एंट्री अभी यहाँ से है, दूसरी साइड से सिक्सटी मीटर वाइड रोड से एंट्री हो जाएगी। ये एंट्री कुछ इस तरीके से रहेगी यहाँ पे, और उसके बाद ये कॉर्नर है। और दूसरी चीज़ ये है कि आपकी ये टू साइड ओपन फ्लोर है, क्योंकि इसके पीछे आपको ग्रीन एरिया दिखेगा, वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। तो फ्लोर के साथ फ्लोर मिलके नहीं है, तो बैल्कनी का साइज भी बहुत अच्छा आता है और आपके पीछे वाली बैल्कनी का भी साइज बहुत ही अच्छा है।
देखो इस तरीके से है। इसमें क्या है कि ये एक प्लॉट है, ये वाला एक प्लॉट है, ठीक है। इसके पीछे जो बालकनी और इसके बीच में जो ये रास्ता रहेगा ये तकरीबन अठारह फीट का ये रास्ता है और इसके बीच में इन्होंने स्पोर्ट्स एक्टिविटी, जॉगिंग ट्रैक बच्चों के लिए, ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे इन्होंने दे दी है। तो यानी एक साथ नहीं है, वेंटिलेशन अच्छा है फ्लोर्स का। और उसके बाद अगर ये वाला और ये वाला दोनों अगर प्लॉट की बालकनी पीछे आमने सामने है तो ये डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, सत्रह अठारह फीट बहुत ज़्यादा जगह होती है। उसके बाद अगर मैं टेरेस रूफ राइट की बात करूं तो जैसे कि आधा हिस्सा चला गया थर्ड फ्लोर के पास और आधा हिस्सा चला गया फोर्थ फ्लोर के पास, तो पाँच सौ स्क्वायर फीट का टेरेस एरिया आपको यहाँ पे मिलता है। जो लिफ्ट है वो आपकी टेरेस तक नहीं जाएगी क्योंकि हाइट बढ़ जाती है, आप एक लिमिट हो गई या हाइट थोड़ी है वो घटा दी है, तो लिफ्ट नहीं जा रही है वहाँ पे। मुझे है ना इनकी ये जो चीज़ है ये बहुत अच्छी लगी कि बीच में वेंटिलेशन बहुत ही गजब का है। उसके बाद अगर हम बात करें एमिनिटीज़ की, फर्स्ट ईयर फ्री मेंटेनेंस आपको यहाँ पे मिलेगा, स्मार्ट ऑटोमेशन आपका यहाँ पे रहेगा, ठीक है, मॉडुलर किचन आपकी यहाँ पे रहेगी, सी सी टी वी है, पावर बैकअप हंड्रेड परसेंट आठ के we power backup आपको मिलेगी, U P V C doors Windows आपको यहाँ पे प्रोवाइड होगी, इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग पॉइंट आपको यहाँ पे मिलेगा, प्रीमियम बाथरूम फिटिंग आपको यहाँ पे मिलेगी, ठीक है। दूसरा आपको एलिगेंट इंटीरियर आपको यहाँ पे मिला, आपको दिया जाएगा, वार्डरोब्स यहाँ पे रहेंगी, वीडियो डोर फोन्स यहाँ पे रहेगी, लिफ्ट यहाँ पे रहेगी, फैन लाइट्स यहाँ पे रहेगी, होब एंड चिमनी यहाँ पे रहेगी, गीजर रहेगा, चिमनी यहाँ पे आ गई। उसके बाद एंटी टर्मिट आपकी ट्रीटमेंट से यहाँ पे रहेंगे, वाटर प्रूफिंग यहाँ पे रहेगी, aluminium safety shield for wardrobe and kitchen के लिए आपका यहाँ पे रहेगा, वैनिटी आपके यहाँ पे रहेगी, ठीक है। तो इतनी एमिनिटीज़ यहाँ पे आपको प्रोवाइड होती हैं, तो शायद ही किसी Builder floor के अंदर इतनी सारी एमिनिटीज़ आपको देखने को मिले। पहली बात तो टू साइड ओपन फ्लोर आपको मिल रहा है, उसके बाद आपको वो सारी एमिनिटीज़ यहाँ पे प्रोवाइड हो रही हैं। दूसरा है कि पेमेंट प्लान आपको बहुत खूबसूरत मिल रहा है। ये जो व्यू है ना, जो बीच का ये स्पोर्ट्स का एक्टिविटीज है, ये वही है जो मैं दिखा रहा था। इसमें ना दीवार नहीं होगी। देखो ये जो कार पार्किंग दिख रही हो ना, ज्यादातर स्टिल्ट एरिया में आपको भी पीछे दीवार मिलेगी एक दूसरे प्लॉट के पीछे। यहाँ पे ये ओपन रहेगा, आप अपने फ्लोर से नीचे उतरो और आप इस एक्टिविटीज को यूज करो। ऐसे ही इधर से वाला है, जो भी आप इधर रहेंगे वो भी अपने स्टिल्ट पार्किंग से इस गार्डन एरिया, जॉगिंग ट्रैक को आप यूज कर सकते हैं। बच्चों के लिए स्पोर्ट्स एक्टिविटीज है वो यूज कर सकते हैं। आप आराम से बालकनी में बैठ के इस गार्डन का आप व्यू ले सकते हैं, इसका ले सकते हैं। और जितने भी प्लॉट हैं, अब जो कि फ्लोर की जो लोकेशन है वो वेस्ट और नॉर्थ फेसिंग की है, और प्लॉट की जो फेसिंग है वो ईस्ट और वेस्ट फेसिंग की है, तो एक भी साउथ फेसिंग नहीं है।
और आपका जो भी फ्लोर है वो परफेक्ट लोकेशन के अंदर है वास्तु के अकॉर्डिंग। इसके अंदर जो फिनिशिंग आपको बेडरूम में मिलेगी, ए सी नहीं मिलेगी, ठीक है। आपको फिटिंग मिलेगी वायर्स की, वो प्रॉपर रहेगी, लेकिन ए सी नहीं दी जाएगी। आप अपने ए सी अपने अकॉर्डिंग लगाएं, क्योंकि ए सी के बहुत सारे ब्रांड आ गए हैं। कोई एक टन लगाना चाहता है, कोई डेढ़ लगाना चाहता है, कोई दो लगाना चाहता है, तो इसलिए इन्होंने नहीं लगाया। फिनिशिंग ये वाली जो है, जो आप जो देख रहे हैं, ये सेम एग्जैक्ट ऐसे ही रहेगी टाइल्स। ये लिविंग एरिया का कुछ डिजाइन आपको इसी तरीके से मिलने वाला है, फर्नीचर नहीं रहेगा, बाकी जो डिजाइन है वो प्रॉपर रहेगा। किचन आपको प्रॉपर इसी तरीके से मिलेगी। इधर जो ये डोर देख रहे हैं ये है बालकनी में जाने का डोर। उसके बाद जो फिनिशिंग है ये वाली, ये सब आपको ऐसे ही डिजाइन मिलेगा। चिमनी हो गई, होप के साथ आपको प्रॉपर प्रोवाइड है, वो सारी चीजें मिलेंगी, ठीक है। चिमनी बहुत सॉरी आप किचन बहुत ही अच्छी बना के ये बाथरूम्स हैं प्रॉपर आपको इस टाइप के यहाँ पे प्रोवाइड होंगे, फुली लोडेड आपके वॉशरूम है वो प्रॉपर रहेंगे। आपको लेआउट दिखेगा। ये आप मैं हाफ हाफ कर देता हूँ प्लॉट को, ये प्लॉट का हाफ एरिया आ गया आपका, ठीक है। इतना आपका प्लॉट का हाफ एरिया रहेगा, इधर से ऐसे रहेगा, ठीक है। ये दो प्लॉट है, plot number one and plot number दो, ठीक है। तो इसके अंदर सबसे पहले मैं थोड़ा सा जूम करूंगा इसको, तो जो आप जो स्टेयर्स देख रहे हैं ये दोनों की आपकी कॉमन रहेंगी स्टेयर्स, ठीक है। लिफ्ट आपकी अलग अलग रहेंगी, दो लिफ्ट रहेंगी, स्टेयर्स कॉमन रहेंगी, ठीक है। डाउन जाने के लिए आपका अलग से रहेगा, लेकिन ये वाला जो पार्ट है ये आपका कॉमन रहेगा। मान लीजिए आप इधर से नहीं इधर से आना चाहते हैं, इधर से नहीं इधर से आना चाहते हैं, तो आपके लिए ये रहेगा। बाई चांस कोई काम करवा रहा है फ्लोर के अंदर या सामान आ रहा है तो दूसरे लिफ्ट से जाने के लिए रास्ता है आपके पास, ठीक है। उसके बाद जैसे कि एंट्री की अगर मैं बात करूं तो इसमें एक फ्लैट की एंट्री तो यहाँ से होगी, इस साइड की, ये है वेस्ट फेसिंग की। दूसरी अगर मैं एंट्री की बात करूं तो ये डायरेक्ट एंट्री यहाँ से होगी, ठीक है। तो ये साउथ फेसिंग की एंट्री बिल्कुल भी नहीं है। अगर मैं एक फ्लोर के साइड का लेके एरिया लेके चलूं तो इसमें ये है ना दो तरीके के कंसेप्ट दे रहे हैं। सबसे पहले हम लिविंग एरिया की कंसेप्ट को समझते हैं। ये आपका डाइनिंग एरिया आ जाता है, लिविंग एंड डाइनिंग एरिया है आपका ये वाला, ये पूरा डाइनिंग एरिया है जो है पंद्रह बाई सत्रह का। उसके बाद इन्होंने एक कंसेप्ट दिया है, अगर आपको स्टडी रूम चाहिए, स्टडी रूम चाहिए तो ये वाला जो पार्टीशन है ये पूरा ग्लास का पार्टीशन है, आप चाहो तो इसको हटा भी सकते हो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दे दी इन्होंने kitchen six point seven point six by nine point six की, तो ये भी एक अच्छी है। ये पूरी रनिंग बैल्कनी है पूरे फ्लोर की, आपकी फ्रंट वाली साइड का ये पूरी बैल्कनी होगी। उसके बाद पीछे वाली बैल्कनी, ये वाली पीछे वाली बैल्कनी होगी जो अटैच है बेडरूम इसके साथ, इस बेडरूम के साथ, ठीक है। बेडरूम साइज अच्छे हैं, मास्टर बेडरूम आपका है टेन पॉइंट नाइन बाई पंद्रह का आपका ये आता है, ये मोटा मोटा ग्यारह बाई चौदह का आता है, ये भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। वार्डरोब स्पेस अलग से हो जाता है। इसमें बाथरूम है, इस बेडरूम के साथ बाथरूम है, ठीक है। इस पर वन के साथ अटैच वॉशरूम है, बेडरूम नंबर दो के साथ इस साइड ये अटैच आपका वॉशरूम है हो गया। उसके बाद बेडरूम नंबर थ्री के साथ भी अटैच वॉशरूम, तीन बेडरूम तीन वॉशरूम प्लस स्टडी रूम, ठीक है। ऐसा ही कंसेप्ट इस साइड। तो दूसरे कंसेप्ट से बात कर लेते हैं। मान लीजिए आपको स्टडी रूम की नहीं है रिक्वायरमेंट, तो आप कुछ इस तरीके से यहाँ से एंटर हो जाएंगे, इस फ्लैट में यहाँ पे एंटर हो जाएंगे। तो इसमें जो यहाँ पे स्टडी रूम था, यहाँ पे आपका सोफा सेट डल जाएगा, ये डाइनिंग एरिया आपका और ज़्यादा बढ़ जाएगा, इधर फिर आपका किचन हो गया। कंसेप्ट बिल्कुल सेम है, सिर्फ एक अंतर है, इसमें आपको स्टडी रूम चाहिए या नहीं चाहिए। अगर चाहिए तो आप उस टाइप के कंसेप्ट में चले जाते हैं, अगर नहीं चाहिए तो आप इस तरीके का ओपन उसमें चले जाओ। जो स्टडी है उसमें आपको ग्लास का ग्लास का डोर मिलेगा, वो आप हटा सकते हो। आप अपने हिसाब से इसके अंदर चीज़ें हैं वो ले सकते हैं। अगर मैं सोसाइटी के अंदर की अगर मैं बात करूं तो इसमें लस लॉन है, योगा एरिया है, क्लब फैसिलिटी है, गार्ड रूम्स है, सी सी टी वी है, किड्स प्ले एरिया है, कम्युनिटी बैक बैक लॉन्स है।
दोस्तों इन्होंने अगस्त के तीस तारीख तक कुछ अच्छे ऑफर भी रखे हुए हैं, वो हम मिलके भी डिस्कस कर सकते हैं। तो दोस्तों लोकेशन भी अच्छी है, प्लॉट्स भी अच्छे हैं, सुविधाएं भी इसमें अच्छी हैं। आप ट्राई करके देखो कि आपकी रिक्वायरमेंट के अगर ये चीज़ें हैं और आप काफ़ी टाइम से ऐसी चीज़ें सर्च कर रहे हैं तो दोस्तों ये मत मिस करो, क्योंकि ये चीज़ अच्छी है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट में बैठ रहे हैं तब, अगर रिक्वायरमेंट में नहीं बैठ रहे हैं तो फिर आपका डिसीजन है, आप आगे वेट भी कर सकते हैं। लेकिन रेट आपको पता है कि एक्सटेंशन रोड पे बढ़ते ही जा रहे हैं, जैसे ही कोई नया प्रोजेक्ट आता है तो बहुत हाई रेट आते हैं। अभी जैसे कि एम आर की बात करूं तो बहुत ज़्यादा चेक आ चुके हैं, जिसका टिकट साइज चार साढ़े चार करोड़ के अंदर आना है, साढ़े सत्रह से अठारह हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट के रेट से यहाँ पे आएंगे। अगर मैं इस प्रोजेक्ट की बात करूँ तो लमसम बारह साढ़े बारह हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से यहाँ पे चीज़ें हैं वो पड़ती हैं। तो आप ट्राई कर सकते हैं दोस्तों। पेमेंट प्लान अच्छा है, फोर्टी परसेंट, टेन और fifty percent on the possession. आप चाहे तो लोन वगैरह प्रॉपर लेके भी इन फ्लोरों के ऊपर है आप एंटर हो सकते हैं, लोन प्रॉपर मिल जाएगा आप लोगों को। उसके बाद अगर लोकेशन अच्छी तरह अगर देखना चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट करके आप एक बार साइट विजिट का प्लान बना लीजिए, तो आप एक बार खुद देखेंगे वो और भी क्लियरिटी आपको आएगी कि आसपास की क्या क्या चीज़ें इसके अंदर आ रही हैं। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you दोस्तों।